बिहार के पटना के मौसंपुर्ग गाउं में एक महिला थी जो महादलत समुदाई से थी. ये बेहत चौकाने वाली बात है. महिला ने प्रमोद सिंग नाम के एक व्यक्ति से कर्ज लिया था, जो गाउं की प्रभावशाली चाती से था. उसने 9,000 रुपे का रून लिया. इसके बाद महिला ने रकम और 1500 रुपे ब्याज लोटा दिया. 22 सितंबर 2023 को प्रमोद ने महिला को फोन किया और ब्याज के रुप में और पैसे की मांग की. लेकिन महिला ने इनकार कर दिया. उसने उसे फोन पर धमकी देते हुए काहा की अगर उसने उसे पैसे नहीं दिये तो वो उसे गाउं में नक्नग हुमाएगा. इसके बाद महिला ने पुलिस में शिकायत की. पुलिस ने हस्तक्षप कर मामले की जांच की. प्रमोद क्रोधत हो गया और उसे ये अपने सामाजिक कद का अपमान लगा. उसी दिन रात प्रमोद महिला के घर गया और उसे जबरन अपने साथ ले गया. उसने और उसकी सातियों ने जो उची जाती से थे उसकी साथ मार पेट की. इसके बाद प्रमोद ने अपने बेटे से महिला के मुँ में पिशाप करने के लिए कहा. उसके सिर पर चोटे थी और जांगों पर पिटाई के निशान दिख रहे थे. महिला के परिवार ने उसकी तलाश शुरू की और उसे बिना कपड़ों के घर भागते हुए पाया. उन्होंने तुरंद उसे कवर किया और घर ले गए. उसकी जांगों के आस-पास बुरी तरह से चोट लगी हुई थी. आरोपी गाओं की प्रभावशाली चाती से थे, जबकि महादलत परिवार दुरलब है. परिवार इस बात पर विचार कर रहा है कि सानांतरित हो जाए या नहीं. पटना के वरिष पुलिष अधिक्षक राजीव विशा ने कहा कि प्रमोट सिंग और उनके बेटे अंशु सिंग को गिरफता किया जाना था लेकिन हमले के बाद से वे फरार है. उसकी गिरफतारी के लिए चापे मरी शुरू कर दी गई है और बांच टीमें गठित की गई है. कड़ी चाँच शुरू कर दी गई है. केंद्रिय मंत्री किरिराच सिंग ने बिहार की घटना की निंदा की है. उन्होंने सरकार की आलोचना की और महिलाओं के लिए अधिक सुरक्षा की मांग की हैं. कर दालोचना की ऌन हमस्भाण ने जालोचन difे मांग की सुरक्षा की ़िए झालोचना की विए खचाथ आलोचना की शुरू . झाल झाल